चीन अभी मैं दिल्ली से आ रहा था अभी थोड़ी देर पहले हवाईजाज में मैं पढ़ रहा था कि जो 65 पेट्रोलिंग पॉइंट्स है जहां हमारे सैनिक गश्ती करते थे पेट्रोल करते थे लब्दाक में अब उनमें से 26 पे नहीं कर पा रहे ये हैरान कर देने वाली है चिंता किसी की किसी देश के हर नागरिक को चिंता होनी चाहिए लेकिन देश के प्रधान मंत्री को चिंता नहीं है और ये क्यों हुआ ये इसलिए हुआ कि इस देश के प्रधान मंत्री ने 2020, 20 जून ये काला दिन है ये तारीक सबको याद रहनी चाहिए 20 जून 2020 को इस देश के प्रधान मंत्री ने चीन को clean chip देदी कि हमारे आँ चीन नहीं गुसा हमारे 20 बहादुर सैनिकों की शहादत का अपमान हुआ उनकी हासी उड़ाई एक तरह से हमारे प्रधानमंत्री ने और चीन को ये भरुसा हो गया कि हम कुछ भी कर जाएं नरेंद्र मोदी जी अपनी छवी बचाने के लिए आख बंद कर देंगे और कहेंगे नहीं चीन ने कोई गलती नहीं ये सर्टिफिकेट दे दिया चीन को और चीन को होसला भी बढ़ा दिया चीन का कि आप करिये जो करना है हम आख बंद कर लें उसका नतीजा ये निकला कि अपरेल 2020 से पहले जहां-जहां हमारी सेना जा सकती थी जिन पॉइंट्स पर जा सकती थी आज उन पॉइंट्स पर भारत की सेना नहीं जा सकती ये लुपसान हुआ देश हो 2000 स्क्वेर किलोमीटर से उपर हमारी जमीन जा चुकी है और तो और भारती जनता पार्टी के सांसद अरुनाचल प्रदेश की वो लिख कर दे रहे हैं मोदी जी को कि साव हमारी जमीन जा रही है कुछ रोकिये चीन को रोकिये लेकिन कोई जवाब नहीं जाता उनकी चिठी को भी जवाब नहीं जाता